अब हम देखेंगे प्रॉब्लम नंबर 26। तो देखिए ये भी पिछले प्रॉब्लम जैसा है। क्या निकालना है? Calculate the pressure difference between A and B. Take the specific weight of water ten point ये 10 किलो न्यूटन पर मीटर क्यूब, और मरकरी की स्पेसिफिक वेट इतना है, ठीक, और स्पेसिफिक वेट ऑफ ऑयल भी आपको दिया हुआ है, मतलब आपको रो जी की वैल्यू आपको दिया हुआ है, ठीक है। तो देखिए स्पेसिफिक वेट ऑफ वाटर आपको दिया हुआ है, that is rho g of water, rho g of mercury आपको दिया है, रो जी ऑफ ऑयल आपको दिया है। तो देखिए यहाँ पे हमने रेफरेंस लाइन लिया, मतलब इसको हमको नहीं लेना है। यहाँ पे हमने रेफरेंस लाइन लिया, इतने पोर्शन को नहीं लेना है। यहाँ पे हमने रेफरेंस लाइन लिया तो इतने पोर्शन को हमको नहीं लेना है, ठीक। तो हम करते हैं, हम यहाँ से चालू कर रहे हैं, तो जहाँ से हम चालू करेंगे उसको प्लस लिखेंगे, हमने लिखा पी ए, ठीक है। फिर हम इतना नीचे आए, ये नीचे आ रहे हैं, तो रो जी एच करना पड़ेगा। तो रो जी ऑफ वाटर आपको दिया है, that is 10 kilo newton per metre cube. तो यहाँ पे देखिए रो जी की वैल्यू लिख दी इंटू एच, एच, एच कितना है 1.08 मीटर, ये हमने लिख दिया। अब यहाँ पे देखिए मरकरी है, मरकरी में ऊपर गए तो रो जी एच करना पड़ेगा, माइनस रो जी एच करना पड़ेगा। तो मरकरी के लिए रो जी की वैल्यू आपको दिया है, हमने लिखा minus rho g of mercury into H point seven two metre. फिर हम यहाँ पे नीचे आएंगे, 0.48 मीटर हम नीचे आएंगे, तो प्लस रो जी एच करना पड़ेगा। तो ऑयल का देखिए रो जी की वैल्यू आपको दिया है 8.5 इंटू 0.48। फिर यहाँ पे देखिए हम ऊपर जाएंगे, कितना ऊपर जाएंगे 0.6 मीटर। तो ये ग्रीन वाला क्या है आपका, मरकरी है। तो देखिए मरकरी के रोजी आपको दिया 136 किलो न्यूटन पर मीटर क्यूब, तो रोजी इंटू एच कितना गए 0.6 हम ऊपर गए। फिर हम इतना ऊपर और जाएंगे, इतना और ऊपर जाएंगे, तो ये दूरी कैसे निकालेंगे, पूरा कितना है 0.96, उसमें से 0.6 को माइनस कर देंगे तो ये वाली दूरी आपकी निकल के आ जाएगी, दैट इज 0.36। तो देखिए वाटर का रोजी आपको दिया है दैट इज 10 और इसकी हाइट है, माइनस में क्यों लिखा, ऊपर गए। अंत में पीबी है तो minus PB is equal to 0 कर दिया, तो P A minus PB की वैल्यू इतनी आपकी आ जाएगी। फिर हम देखते हैं अगला प्रॉब्लम, प्रॉब्लम नंबर 27। तो देखिए यहाँ पे ये इंक्लाइंड दिया हुआ है, ठीक। तो हम क्या करेंगे, हम क्या करते हैं रो जी एच करते हैं, तो इसका ये वाला डिस्टेंस लेंगे, ये वाला। तो रो जी एच करेंगे तो कौन सा लेंगे, वर्टिकली डाउन वाला। आपको जेड फोर दिया है तो वर्टिकली डाउन वाला डिस्टेंस आपको निकालना है। तो देखिए मान लीजिए ये डिस्टेंस निकालना है, ये जेड फोर आपको दिया हुआ है, ठीक है, ये आपका क्या हो जाएगा, एच हो जाएगा। ये आपका क्या है, Z four, and this angle is 45 degree. तो एच अगर आपको निकालना है तो आप क्या लगाएँगे, साइन, साइन 45 लिखेंगे। साइन 45 क्या होगा, परपेंडिकुलर अपॉन हाइपोटेन्यूज। परपेंडिकुलर कितना है, एच है, और हाइपोटेन्यूज आपका कितना है, जेड फोर है। तो एच की वैल्यू रो जी एच करेंगे तो एच की वैल्यू आपकी कितनी आएगी, Z four sine forty five, Z four sine forty five. ठीक, तो हम क्या इंक्लाइंड वाली दूरी नहीं लेते हैं, रो जी एच करते हैं तो डिस्टेंस कौन सा लेते हैं, वर्टिकली डाउन वाला डिस्टेंस हम लोग लेते हैं। अब इस प्रॉब्लम में देखिए इतनी दूरी आपको दी नहीं है तो इसको हम निगलेक्ट कर देंगे, इसको हम छोड़ देंगे, क्योंकि ये डिस्टेंस नहीं दिया है तो मान के चलेंगे कि ये वाला डिस्टेंस क्या है, निग्लिजिबल है। तो हम इसके देखिए सोल्यूशन पे आते हैं। तो देखिए हमें क्या करना है, यहाँ पे देखिए एक रेफरेंस लाइन रहेगी, इसको नहीं लेना है, इसको नहीं लेना है, क्योंकि ये प्लस रो जी जितना आएगा उतना ही माइनस रो जी एच आएगा। हमने यहाँ से चालू करा तो हमने पहले पी बी लिखा, फिर देखिए यहाँ पे प्लस रो जी एच करना है। एच आप जानते हैं जेड फोर साइन फोर्टी फाइव लिखना है। तो ये रेड वाला क्या है, मरकरी है, मरकरी की डेंसिटी कितनी आएगी, 13,600, ये मरकरी का जी हो गया। और ये एच जो है वो कितना लिखा मैंने, Z four sine forty five, Z four कितना है, जीरो पॉइंट थ्री है। फिर हम इतना आएँगे, ये भी रो जी एच है, इसको plus rho g H, H की जगह क्या लिखेंगे, जेड थ्री लिखेंगे। रेड वाला आपका क्या है, मरकरी है, तो ये रो ऑफ मरकरी हो गया, जी हो गया, जे, और ये एच, ये एच क्या है, जेड थ्री है, जेड थ्री कितना है, जीरो पॉइंट सेवन फाइव मीटर है। फिर यहाँ से ऊपर जाएँगे, जेड वन ऊपर जाएँगे, minus rho g Z one करेंगे, तो देखिए ये रो हो गया, ये जी हो गया और ये एच हो गया। जेड वन का एच कितना दिया है, दैट इज 0.45 दिया। फिर माइनस पी ए लिखेंगे, देखिए यहाँ पे पी ए आपका कट गया है, तो यहाँ पे अपन क्या लिखेंगे, माइनस पी ए लिखेंगे, इज इक्वल टू हम क्या कर देंगे, जीरो हम कर देंगे। तो इसको जब आप सॉल्व करेंगे तो आपको you will get the value of P A minus P B की वैल्यू आपको मिल जाएगी, वो आपको इतनी मिलेगी। तो आपको क्या ध्यान रखना है, थोड़ा सा यहाँ पे कट रहा है तो इसको minus P A equal to zero कर लेना। अब हम अगले प्रॉब्लम को देखते हैं, प्रॉब्लम नंबर 28। तो देखिए काफी अच्छा प्रॉब्लम है। Determine the absolute pressure in a pipe A. A में एब्सोल्यूट प्रेशर हमको निकालना है, that contains oil of specific gravity 0.8, इसकी स्पेसिफिक ग्रेविटी दिया है। जेड वन की वैल्यू आपको दिया है, जेड वन आपको दिया हुआ है, ये आपको जेड वन दिया हुआ है, जेड टू दूरी आपको दिया हुआ है, दिस इज our Z two दिया है, जेड थ्री आपको दिया है, दिस इज जेड थ्री है, और ये जेड फोर आपको दिया हुआ है। और एटमॉस्फेरिक प्रेशर कितना है, 105 किलो पास्कल। तो एटमॉस्फेरिक प्रेशर यहाँ पे लगेगा, कितना लगेगा, 105 किलो पास्कल लगेगा। ठीक, तो देखिए अगर हम एटमॉस्फेरिक प्रेशर यहाँ पे जीरो लेके पी ए निकालेंगे तो पी आपका क्या आएगा, गेज प्रेशर रहेगा।
अगर एटमॉस्फेरिक प्रेशर कितना लें, जीरो लेते हैं यहाँ पे, तो पी अपन निकालते हैं, तो पी आपका क्या निकल के आता है, गेज प्रेशर। और अगर एटमॉस्फेरिक प्रेशर यहाँ पे हम कंसिडर करते हैं कि देख यहाँ पे कितना कंसिडर करना है, 105 किलो पास्कल, तब पीए निकालते हैं अपनी इक्वेशन बना के, तो ये कौन सा प्रेशर निकल के आता है, एब्सोल्यूट प्रेशर निकल के आता है। तो हमें उसने बोला एटमॉस्फेरिक प्रेशर को, को दे के रखा है, ठीक, तो हमको क्या, हम, हमारा क्या निकलेगा, एब्सोल्यूट प्रेशर निकलेगा। देखिए कैसे, हम यहां से चलेंगे तो हमने पीए लिखा, फिर हम इतना ऊपर गए, इतना ऊपर गए, कितना ऊपर गए, Z three plus Z four हम ऊपर गए, ठीक, ऊपर गए तो माइनस लिखेंगे, तो minus rho g Z four plus Z three मैंने लिखा है। फिर इसको हमको नहीं लेना है, इसको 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 नहीं लेना है, इतना हम नीचे आएंगे, कितना नीचे आएंगे, जेड थ्री नीचे आएंगे रेड में, तो ये देखिए रेड से मैंने लिखा है rho g H, Z three नीचे आए तो यहाँ पे जेड थ्री है, रेड वाला क्या है, मरकरी, तो मरकरी की ये डेंसिटी है। फिर हम नीचे आए, जेड टू नीचे आए, नीचे आए तो इसको अपन प्लस लिखेंगे, ये वाटर है, वाटर की देखिए स्पेसिफिक ग्रेविटी वन दिया, मतलब इसकी डेंसिटी वन थाउजेंड हो जाएगी, ये रो हो गया, ये जी हो गया, ये एच हो गया, वाटर के लिए एच कितना है, जेड टू है। फिर हम यहाँ से क्या करेंगे, ऊपर जाएंगे, जेड वन हम ऊपर जाएंगे तो इसको माइनस लिखेंगे, minus one thousand into nine point eight one into क्या लिखा मैंने, जेड, माइनस यहाँ पे जो एटमॉस्फेरिक प्रेशर आपको दे के रखा है minus hundred and five into ten to the power three, हम पास्कल में लेंगे, ये किलो पास्कल है, इक्वल टू जीरो कर देंगे तो इससे पीए निकल के आ जाएगा। तो यहाँ पे पीए कितना निकल के आएगा, पीए क्या निकल के आएगा, एब्सोल्यूट प्रेशर। अगर यहाँ पे एटमॉस्फेरिक प्रेशर को कंसिडर नहीं करते, नहीं करते, ये वाले को कंसिडर नहीं करते हो, यहाँ पे लिखते इक्वल टू जीरो, तो पी आपका क्या निकल के आता, ये आपका गेज प्रेशर निकल के आता। फिर हम अगला प्रॉब्लम देखते हैं, प्रॉब्लम नंबर 29, बहुत अच्छा प्रॉब्लम है ये। तो देखिए क्या बोल रहा है, a fuel gauge for a gasoline tank in car, car के अंदर ये क्या है, गैसोलीन का टैंक है, which reads proportional to the bottom gauge, the tank is 30 centimetre deep. देखो टैंक की गहराई कितना है, 30 centimetre, and accidentally contain 1.8 centimetre of water. तो इस टैंक में गैसोलीन होना चाहिए, लेकिन एक्सीडेंटली क्या हो गया, इसके अंदर वाटर चला गया, पानी चला गया। Determine the height of the air remaining at the top, यहाँ पे हाइट ऑफ द एयर हमको निकालना है at the top when the gauge universally read full. देखिए जब इतना पानी भरा हुआ है यहाँ पे, तो जो मीटर गेज है वो क्या, क्या दिखा रहा है कि ये फुल भरा हुआ है, ठीक है, मीटर गेज क्या दिखा रहा है, फुल भरा हुआ है। तो हमें क्या निकालना है, हाइट ऑफ एयर हमको निकालना है।
ठीक, देखिए हम प्रॉब्लम समझते हैं। देखिए गैसोलीन टैंक में क्या होना चाहिए, गैसोलीन होना चाहिए खाली, अगर है ना। लेकिन अब क्या है, इसके अंदर वाटर भी है, एयर भी है, ठीक है। अब एयर किस हाइट तक भरी है, ये हाइट हमको निकालना है। वो बोल रहा है कि जब वाटर 1.8 सेंटीमीटर हाइट तक भरा हुआ है तो गैसोलीन टैंक क्या दिखा रहा है कि ये भाई टैंक आपका पूरा भरा हुआ है, तो आप हाइट ऑफ एयर निकालिए। तो पहले हम ये निकालते हैं कि अगर गैसोलीन पूरा भरा रहता है इसके अंदर तो कितना प्रेशर दिखाता है, that is rho g H दिखाता है। अब रो जी हम जानते हैं, रो जी क्या होता है, गामा होता है। गामा क्या होता है, वेट डेंसिटी होता है। Weight density equal to mass density into g होता है। तो गामा आपको दिया है गैसोलीन का, गैसोलीन का गामा कितना है, 6.65 किलो न्यूटन पर मीटर क्यूब है। तो देखिए गेज प्रेशर वो कितना दिखाता, 1.995 किलो न्यूटन पर मीटर स्क्वायर, ठीक है, ये रहता। अगर खाली गैसोलीन भरा रहता, पूरा भरा रहता, तो मीटर गेज आपको इतना प्रेशर दिखाया होता। अभी भी देखिए ये, ये मीटर गेज पूरा इतना ही प्रेशर दिखा रहा है, लेकिन किसके कारण दिखा रहा है, एयर के कारण दिखा रहा है, गैसोलीन के कारण दिखा रहा है और वाटर के कारण दिखा रहा है। तो देखिए हम यहाँ पे इक्वेशन बनाते हैं। हम क्या इक्वेशन लिख रहे हैं, pressure due to S centimetre height of air plus pressure due to, देखिए S centimetre height of air के कारण कितना प्रेशर आएगा, फिर हम लिखेंगे प्रेशर ड्यू टू इस हाइट ऑफ गैसोलीन, ये वाली हाइट कितना आएगा, 30 माइनस 1.8 माइनस एच एयर, ठीक है। अगर ये वाली दूरी निकालना है तो टोटल कितना है, 30 सेंटीमीटर। 30 सेंटीमीटर में से क्या करिए, 1.8 को माइनस करिए, एच एयर को माइनस करिए, तो आपकी ये वाली हाइट आ जाएगी। अब देखिए pressure due to 30 minus 1.8 minus H air centimetre of gasoline plus इसके कारण pressure plus pressure due to 1.8 centimetre of water is equal to 1.995, ठीक है। इन तीनों के कारण ये फुल दिखा रहा है। जब गैसोलीन के कारण फुल दिखाता तो टोटल प्रेशर उसको इतना दिखाना चाहिए था, तो इन तीनों के कारण ये टोटल प्रेशर इतना दिखा रहा है। अब देखिए pressure due to S centimetre of air, अगर एस सेंटीमीटर ऑफ एयर भरा रहेगा तो प्रेशर कितना आएगा, रो जी एच एयर आएगा। देखिए रो जी की वैल्यू आपको दिया है, आपके रो जी की वैल्यू दिया हुआ है, किसके लिए, एयर के लिए दिया हुआ है इतना, उसमें एच एयर का आपने मल्टीप्लाई करा। ये सेंटीमीटर में है, हंड्रेड से डिवाइड कर दिया तो ये मीटर में आ गया। अब हम क्या करेंगे, रो, रो जी एच करना पड़ेगा गैसोलीन के कारण, तो रो जी गैसोलीन के लिए दिया हुआ है, कितना दिया, 6.65 दिया हुआ है, तो 6.65 इंटू एक्स इंटू एच कर दिया, तो ये जो एच दूरी है वो कितनी है, 30 माइनस 1.8 माइनस एच एयर, 100 से डिवाइड कर दिया क्योंकि ये सेंटीमीटर था, मीटर में कन्वर्ट कर दिया। अब रो जी एच वाटर भी करना पड़ेगा, तो रो जी ऑफ वाटर दिया, दैट इज गामा आपको दिया है 9.81, तो ये क्या हो गया, ये रो जी हो गया, that is gamma into H, ये 1.8 सेंटीमीटर है, 100 से डिवाइड कर दिया तो मीटर में आ गया।
is equal to 1.995। इसको सॉल्व कर लेंगे तो हाइट ऑफ एयर आपकी इतनी निकल के आ जाएगी। काफी अच्छा प्रॉब्लम है, इसको ध्यान से करिएगा।